Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे टॉप 10 मोस्ट एक्सपेंसिव मेडिसिन्स के बारे में कि टॉप 10 सबसे महंगी दवाइयाँ कौन सी है, वो हम जानेंगे कि ये जो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस रहती है और सबसे महंगी एंड एक्सपेंसिव है पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो जानते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में और सीखते हैं कि उसके यूज़ वगैरह क्या होते हैं और उसकी प्राइस वगैरह भी हम जानते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये lecture, expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अब समझते हैं टॉप 10 जो सबसे महंगी दवाइयाँ हैं। तो उससे पहले एक जान लीजिए कि ये जो वीडियो है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। We are not promoting any brand and the data given as per the April 2021 and don't do the self medication. तो अब समझिए कि जो सबसे महंगी दवाइयों के अंदर जो 10वें नंबर पे वो है इलारिस। इलारिस के अंदर जो मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो है वो है कैनाकिनुमैब। तो ये जो कैनाकिनुमैब है वो 10वें नंबर पे कि जिसका ब्रांड नेम है इलारिस। तो इलारिस की जो हम प्राइस समझे तो treatment cost for recommended maximum dose is around three lakh seventy nine thousand to four lakh sixty two thousand U S dollar, मतलब कि 2.78 crore से लेकर 3.39 crore rupees per person with periodic fever syndrome. कि अगर इसका आपको ट्रीटमेंट करनी है पीरियोडिक फीवर सिंड्रोम्स की, तो ये मेडिकेशन का जो प्रॉपर खर्चा होता है अराउंड 2.78 crore से लेकर 3.39 crore होता है ऑफ the therapy की। इसके जो इंजेक्शन की जो थेरापी होती है पूरी, कि समझो कि वो थेरापी एटलीस्ट 1 ईयर के लिए है, तो उसका जो प्रॉपर खर्चा होता है अराउंड 2.78 crore से लेकर 3.39 crore. तो जो प्रॉब्लम है कि पीरियोडिक फीवर सिंड्रोम के अंदर ये यूज़ किया जाता है, तो people with periodic fever syndrome have a episodes of fever and inflammation, कि उनको फीवर होता है, इन्फ्लेमेशन होती है, सूजन होती है without other causes such as infection और वायरस की। जैसे हमें पता है कि कोई इन्फेक्शन होता है, कोई वायरल इन्फेक्शन होता है, तो उसके कारण बॉडी के अंदर फीवर होता है, बट बिना किसी रीज़न के कि ना ही इनको इन्फेक्शन भी है और ना ही कोई वायरल इन्फेक्शन है, फिर भी उनको फीवर एंड इन्फ्लेमेशन रहते हैं बॉडी के अंदर। तो ऐसे पेशेंट का जो पूरा जो ट्रीटमेंट होता है इलारिस से, तो ये इतना खर्चा अराउंड होता है 2.78 से लेकर 3.39 crore. एंड ये मेडिकेशन को और सडन जुवेनाइल आइडियोपैथिक आर्थराइटिस के ट्रीटमेंट के अंदर भी यूज़ किया जाता है in children two years of age and older. तो ये है सबसे महंगी दवाइयों के अंदर नंबर दस पे रहा इलारिस की, जिसको अंदर मेन मेडिकेशन है कानाकिनुमैब। सेकंड है नंबर नाइन पे, वो है मिटाइरोसिन करके है कि जिसका ब्रांड नेम है डैमसर। ये जो डैमसर का आप देख सकते हैं कंटेनर कि जिसके अंदर जो कैप्सूल है वो 250 मिलीग्राम का जो कैप्सूल आप देख सकते हैं और ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है एंड मिटाइरोसिन उसके अंदर मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है। तो treatment cost for recommended maximum dose is around ninety six thousand U S dollar to four lakh seventy two thousand U S dollar, around seventy lakh to three point forty six crore rupees per person. तो इसका जो प्रॉपर खर्चा है अराउंड सेवेंटी लाख से लेकर थ्री पॉइंट फोर्टी सिक्स करोड़ होता है पर पर्सन और उसको यूज़ किया जाता है to treat the adrenal gland tumour कि जिसको मेडिकल टर्म्स में कहा जाता है फियोक्रोमोसाइटोमा। कि फियोक्रोमोसाइटोमा जो होता है कि एक टाइप का एड्रिनल ग्लैंड का ट्यूमर है, उसके ट्रीटमेंट में ये यूज़ होता है ये medication and use to decrease the amount of certain chemicals in body cause by a type of cancer called adrenal gland tumour and patient produce the excessive amount of norepinephrine and epinephrine which can dangerously elevate the blood pressure. मतलब कि जिन लोगों को ये फियोक्रोमोसाइटोमा होता है कि जो एड्रिनल ग्लैंड का ट्यूमर होता है, तो उनके अंदर ये जो केमिकल्स नॉरएपिनेफ्रिन एंड एपिनेफ्रिन का जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होता है, जिसके कारण प्रॉब्लम ये होता है कि उनका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है। और बाकी जो हम देखते हैं कि नॉर्मल एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन होती है, ब्लड प्रेशर कम करने वाली जो मेडिकेशंस होती है, उनसे उनका इलाज जो है वो करना इम्पॉसिबल है। तो ऐसे लोगों को यह मेटाइरोसिन की ट्रीटमेंट जो है वो होती है और इसका खर्चा होता है अराउंड सेवेंटी लाख से लेकर three point forty six crore rupees per person की, जो उसका रिकमेंडेड मैक्सिमम डोज होता है कि जितने टाइम तक इसकी ट्रीटमेंट आपको प्रॉपर लेनी होती है, तो वो पूरे ट्रीटमेंट का जो खर्चा होता है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर नंबर आठ पे है फोटो और फोलोटिन करके है कि जिसके अंदर प्रालेट्रिक्सेट करके मेडिकेशन है। तो प्रालेट्रिक्सेट का आप यहाँ पे देख सकते हैं कंटेनर के, जिसके अंदर 40 एम जी पर टू एम एल का ये आप जो है वो वायल देख सकते हैं कि जो इंट्रावेनसली यूज़ होता है आर एक्स ओनली। तो इसकी हम प्राइस देखें तो three point, three lakh forty four thousand U S dollar तो अराउंड फाइव लाख यूएस डॉलर, मतलब कि दो दशमलव पाँच करोड़ से लेकर three point sixty six crore rupees जितना इसका प्राइस रहता है पर पर्सन कि जो उसकी थेरापी लेनी पड़ती है। और ये यूज़ होता है पेरिफेरल टी सेल लिम्फोमा कि जिसको पीटीसीएल जो हम कहते हैं, peripheral T cell lymphoma, an aggressive form of non Hodgkin's lymphoma. तो ऐसे पेशेंट के जो सिम्टम्स वगैरह कम करने के लिए, उसको इलाज करने के लिए ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। साथों साथ जो साइटोटॉक्सिक एंटीमेटाबोलाइट है ये कि जिसको हम कहते हैं कि फॉलेट एंटागोनिस्ट, कि जैसे आपने मिथोट्रिक्सेट का नाम सुना होगा उसी तरह से ये है प्रालेट्रिक्सेट। बट ये प्रालेट्रिक्सेट की जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है कि जिसके कारण ये एक्सपेंसिव मेडिकेशंस के अंदर जो आप उसको इंक्लूड कर सकते हो। और ये प्राइस बनती है 2.5 करोड़ से लेकर 3.66 crore of the proper therapy की। जब तक इसकी थेरापी यूज़ की जाती है तो ये पूरी थेरापी उसका जो प्रॉपर कोर्स होता है उसका ये कॉस्टिंग पड़ता है एक पर्सन को। नंबर सेवन पे हम देखें तो सोलाइरिस करके कि जिसके अंदर इक्वलिजुमैब ड्रग है, तो बाजू में उसका आप ये कंटेनर देख सकते हैं सोलाइरिस एंड 300 मिलीग्राम उसका content concentrate for solution for infusion. तो इक्लूजिमैब जो है इक्वलिजुमैब तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी टाइप का है और इसका जो कॉस्ट है around six, six lakh US dollar. Indian currency के अंदर देखें तो around 4.4 crore rupees per year per person. And इसका जो यूज़ कहाँ पे हो जाता है तो use to treat a rare chronic blood disease की जो क्रोनिक ब्लड डिसीज होती है और ये क्रोनिक ब्लड डिसीज का नाम है haemolytic uraemic syndrome, AUHS जिसको कहा जाता है कि AUHS को ट्रीट करने के लिए ये सोलाइरिस यूज़ किया जाता है कि जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है and also use to prevent the breakdown of RBC in people with paroxysmal nocturnal haemoglobinuria के PNH का जो हम प्रॉब्लम कहते हैं उनके लिए भी ये यूज़ होता है, साथों साथ AHUS के लिए। तो इसकी प्राइस भी आपने जान ली 4.4 करोड़ रुपीस पर थेरापी। फिर बात आती है लुमिजाइम की कि जिसके अंदर अग्लूकोसिडेज अल्फा जो है वो प्रेजेंट है। So Lumizyme alglucosidase alfa from Genzyme is a lysosomal glycogen specific enzyme used to treat Pompe disease. क्या आपने पॉम्पे डिसीज का नाम सुना होगा? तो ये पॉम्पे डिसीज के ट्रीटमेंट के अंदर, उसके इलाज के अंदर ये जो इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है कि जिसका नाम है ल्यूमिजाइम और उसके अंदर जो ड्रग कंटेंट है that is अग्लूकोसिडेज अल्फा।
तो इसकी हम प्राइजेस जानते हैं तो उससे आपको पता चलेगा कि ये कितना एक्सपेंसिव है। तो एक जो वायल है कि बाजू में जो आप ये वाला एक वायल देख रहे हैं उसकी प्राइस होती है 800 US dollar, 800 US dollar पर vial for each patient on average need about 56 vial per month. अब ये एक वायल की कीमत है 800 डॉलर, टोटल 56 वायल आपको लगेंगे हर महीने और ये ट्रीटमेंट चलेगी 12 महीने तक। तो उसका समझो कि आप ऑन एन एवरेज जो कॉस्टिंग लगाओगे तो वो होगा अराउंड six lakh fifty thousand US dollar और उसको समझो कि हम इंडियन रुपीस के अंदर कन्वर्ट करें तो वो होगा 4.8 crore पर ईयर पर पेशेंट, कि पर पेशेंट आपको एटलीस्ट 4.8 करोड़ जितना जो खर्चा होगा इसकी ट्रीटमेंट एंड थेरेपी के, कि जो पॉम्पे डिसीज के ट्रीटमेंट में यूज़ होता है। नंबर 5 पे आएगा एक्टिम्यून करके, कि जिसके अंदर है इंटरफेरॉन गैमा वन बी। तो ये उसका आप वायल देख सकते हैं एक्टिम्यून, और जिसके अंदर है इंटरफेरॉन गैमा वन बी है। तो इसके बारे में भी जानते हैं। तो उसका जो ट्रीटमेंट कॉस्ट है for recommended maximum dose is around seven lakh US dollar per person per year and around जो हम कहें तो 5.14 करोड़ रुपीस कि पर ईयर इतना अप्रोक्सीमेट कॉस्ट हो सकता है आपकी ट्रीटमेंट का, कि जब एक्टिम्यून से आपकी ट्रीटमेंट होती है। और ये जो है वो जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है ऑस्टियोपेट्रोसिस, ये खास समझिए वर्ड ऑस्टियोपेट्रोसिस जो लिखा है, तो इसमें क्या होता है कि जो बोन डेंसिटी है वो इंक्रीज होती है, कि the formation of abnormally dense bone, कि जो आप ऑस्टियोपोरोसिस सीखते थे कि ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता था, बोन डेंसिटी कम हो जाती थी, उससे कम्प्लीटली ऑपोजिट यहाँ पे हो रहा है कि बोन डेंसिटी इंक्रीज होती है और ये काफ़ी severe and life threatening condition होती है कि जिसको हम कहते हैं ऑस्टियोपेट्रोसिस। बोन डेंसिटी काफ़ी इंक्रीज होती है, बोन काफ़ी जो है और डेंसिटी में काफ़ी इंक्रीज हो जाती है बोन्स के, और ये जो इंजेक्शन है साथों साथ यूज़ किया जाता है to reduce the frequency and severity of severe infections in people with chronic granulomatous disease की जो है इनहेरिटेड इम्यून सिस्टम डिसीज है। तो ऑस्टियोपेट्रोसिस के साथों साथ जो ग्रेन्युलोमेटस डिसीज है उसके भी ट्रीटमेंट के अंदर ये इंजेक्शन यूज़ हो जाता है और ऑन एन एवरेज 5.1 वन crore rupees जितना जो मैक्सिमम जो रिकमेंडेड डोज होता है उसका खर्चा होता है किसी भी पर्सन को। फिर बात करें नंबर चार पे तो ब्राइन्यूरा करके कि जिसके अंदर cerliponase alfa main active pharmaceutical ingredient है, उसका भी कॉस्टिंग सेम है अराउंड सेवन लाख यूएस डॉलर और इंडियन करेंसी के अंदर five point five, five point one four crore rupees per patient per year. कि जो रिकमेंडेड डोज होता है मैक्सिमम, तो प्रॉपर जो ट्रीटमेंट चलेगी ट्वेल्व मंथ तक तो उसका खर्चा होगा five point four one four crore rupees. फिर उसके अंदर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जब आप सिर्फ उसकी एक किट लेते हैं तो एक किट का ही प्राइस होता है around twenty lakh rupees of the kit. तो ये जो किट आती है ये इंजेक्शंस के वायल्स की, तो ये एक किट का ही प्राइस होता है around twenty lakh rupees. And Brineura क्या है तो is an enzyme replacement therapy है। तो ये इंजेक्शन से कौन सी ट्रीटमेंट होती है, तो एक टाइप की एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी होती है फॉर ट्राईपेप्टिडाइल पेप्टिडेज वन। ये जो टी पी पी वन जो आप, आप सीखते हैं फार्माकोलॉजी के अंदर, तो एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी है Brineura, and it is the first F D A approval treatment to slow the decline of walking disability in symptomatic children of the age of three years and also the older. तो जो वॉकिंग डिसेबिलिटी होती है, चलने में तकलीफ होती है, तो ऐसे जो छोटे बच्चे होते हैं कि डिक्लाइन द वॉकिंग डिसेबिलिटी, कि जिनको वॉकिंग डिसेबिलिटी का प्रॉब्लम है, तो उसको कम करने के लिए, उसकी इंटेंसिटी को रिड्यूस करने के लिए और आगे जाके कंडीशन को नॉर्मल करने के लिए ब्राइन्यूरा जो यूज़ किया जाएगा, जिसके अंदर मेन एपीआई है सेरलिपोनेस अल्फा। फिर नंबर तीन पे है और रेविक्टी की, जिसके अंदर ग्लिसरॉल फिनाइल ब्यूटाइरेट करके एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है। And the price tag for Ravicti given as an oral liquid could run up to US dollar one point twenty two million, जिसका अराउंड इंडियन करेंसी के अंदर होगा eight point nine crore rupees per patient per year of treatment based on the maximum recommended dose. कि जो मैक्सिमम रिकमेंडेड डोज जो आप उसका दोगे एंड फॉर ओरल यूज, देखो यहाँ पे लिखा है ओरल लिक्विड, तो पेशेंट डायरेक्टली ओरली ही ये लेता है रेविक्टी को, कि जिसके अंदर मेडिकेशन है glycerol phenyl butyrate. Single dose of medicine have a five thousand U S dollar around three point seven lakh rupees. क्या आप समझो कि उसका ये सिंगल डोज लेते हैं ट्वेंटी फाइव एम एल वाला, तो उसका कॉस्टिंग आपको पड़ता है थ्री पॉइंट सेवन लाख रुपीस।
Treatment approval to help and prevent a buildup of toxic ammonia in the blood in children from birth and older. कि जब किसी बेबी का बर्थ होता है और जब वो अपने ग्रोइंग स्टेज में होता है तो उसके बॉडी के अंदर क्या होता है कि ब्लड के अंदर टॉक्सिक एमोनिया जो है वो फॉर्म होता है। तो ये टॉक्सिक एमोनिया फॉर्म ना हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसका इलाज करने के लिए ये जो रेविक्टी के ग्लिसरॉल फिनाइल ब्यूटाइरेट जो है वो यूज़ किया जाता है। नंबर दो पे हम देखें तो कार्बाग्लू करके है, तो कार्बाग्लू के अंदर कार्ग्लूमिक एसिड है। अच्छे से समझना, ये कार्ग्लूमिक एसिड है उसके अंदर and treatment cost is about rupees three thousand six hundred U S dollar per day, which would run about one point three million per year. तो ये ऐसा नहीं कि एक या दो दिन के लिए ट्रीटमेंट चलेगी, ऐसा नहीं है, प्रॉपर वन ईयर तक उसका ट्रीटमेंट चलेगा और वो ट्रीटमेंट का कॉस्ट लगेगा around one point three U S dollar, one point three million U S dollar की इंडियन करेंसी के अंदर होगा around nine crore rupees per patient per year of this treatment. तो कार्बाग्लू को आप जान लीजिए कि कार्बाग्लू की जो है कार्ग्लूमिक एसिड, उसको भी ओरली एडमिनिस्टर्ड किया जाता है and drug use to treat and help and prevent and buildup of dangerous ammonia, कि जिसको कहा जाता है hyper ammoniemia in the blood due to the lack of required liver enzyme known as N A G S, मतलब कि एन एसिटाइल ग्लूटामेट सिंथेस जो एंजाइम होता है लीवर के अंदर, इसके डेफिशिएंसी है तो उसके कारण जो एमोनिया प्रोड्यूस होता है ब्लड के अंदर, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए और साथों साथ उसको फॉर्मेशन को रोकने के लिए ये कार्बाग्लू जो है वो ओरली लिया जाता है, जिसका कॉस्टिंग पड़ता है around nine crore rupees per year कि इसके ट्रीटमेंट जब तक चलती है तो मिनिमम वन ईयर का तो ट्रीटमेंट होता ही है, तो उसके अंदर अराउंड नाइन करोड़ जितना खर्चा होता है। नंबर वन पे वो है ZOLGENSMA करके है। तो जोलजेस्मा जो है वो उसका कॉस्टिंग हम देखें तो टू पॉइंट वन से लेकर two point five million U S dollar, मतलब कि पंद्रह से लेकर अठारह करोड़ रुपए, और ये बनता है सबसे एक्सपेंसिव मेडिसिन। तो उसका जो सिंगल डोज ही है सिर्फ, कि समझे कि आप ये बाजू में देख सकते हैं कि फाइव पॉइंट फाइव एम एल का ये जो आप देख रहे हैं कि जिसका जो सिंगल डोज है, तो ये सिंगल डोज की कॉस्टिंग अराउंड पड़ती है पंद्रह करोड़ से लेकर एटीन करोड़ जितना। और लाइफ सेविंग जीन थेरेपी, तो ये मेडिसिन क्या है वो आप समझिए कि उसके प्राइस जान लीजिए, सबसे एक्सपेंसिव मेडिसिन कहा जाता है ZOLGENSMA को। तो उसको एक्सपेंसिव किस लिए है तो उसका यूज़ समझिए तो लाइफ सेविंग जीन थेरेपी है ये, उसके कारण ये सबसे एक्सपेंसिव है और अप्रूवल किया गया मई ट्वेंटी नाइनटीन के अंदर to treat पीडियाट्रिक स्पाइनल मस्कुलर एट्रोपी कि जो पीडियाट्रिक स्पाइनल मस्कुलर एट्रोपी है, SMA जिसको कहा जाता है, उसको ट्रीट करने के लिए ये जोलजेन्स्मा का जो इंजेक्शन है वो यूज़ किया जाता है। तो SMA क्या है? तो SMA is a rare genetic motor neuron disease, बहुत ही रेयर केस में उसके केसेस देखने को मिलते हैं। एंड जिसके कारण क्या होता है, जो बच्चों के अंदर ये प्रॉब्लम होता है विथ बर्न, तो प्रॉब्लम विथ ब्रीथिंग, ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होता है, सांस लेने में डिफिकल्टी होती है, holding up the head and swallowing in newborn baby की जो न्यू बॉर्न बेबीज होती है उनको स्वेलोविंग में प्रॉब्लम होता है, अपना जो हेड होता है उसको होल्ड करने में प्रॉब्लम होता है और साथों साथ ब्रीथिंग के भी उनको डिफ़िकल्टी होती है because of this SMA। तो उनके इलाज के अंदर ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है जिसका सिंगल डोज की प्राइस ही है 15 से लेकर 18 करोड़ रुपए। तो ये है मोस्ट एक्सपेंसिव टॉप 10 मेडिकेशंस। उसके भी अलावा कुछ ऐसे अदर एग्जाम्पल्स है हमारे पास कि जो एक्थर करके जो आता है मेडिकेशंस, उसका कॉस्ट है सिंगल डोज का रुपीज़ थर्टी लाख, अराउंड एक ही सिंगल डोज का थर्टी लैक्स जितना कॉस्ट होता है, फोर्टी थाउजेंड यू एस डॉलर। फिर, माइलेप्ट करके है जिसका है three point five lakh U S dollar, सिर्फ सिंगल डोज का ही। फिर आप देखो एग्जांपल ऑक्सर्वेट का, तो उसका जो पूरी किट है अराउंड 8.57 लाख की जो किट आती है कि जिसके अंदर होते हैं 7 वायल। तो 7 वायल वाली जो किट होती है उसका प्राइसिंग पड़ता है आपको 11,690 यूएस डॉलर। फिर, अ, टैक्साइरो करके जो होता है उसका भी जो सिंगल डोज का जो कॉस्टिंग पड़ता है रुपीज़ 16.9 लाख रुपीज़। फिर, अ, सिनराइजे करके है उसका जो एक सिंगल डोज पड़ता है 2.12 लाख के अंदर। तो ये है कुछ एक्सपेंसिव मेडिकेशंस कि टॉप 10 के तो आपने प्राइसेस देखा कि वो सभी, अ, करोड़ के अंदर ही है और यहाँ पे जो प्राइसिंग देख रहे हैं वो लैक्स के अंदर जो है वो देख सकते हैं। तो ये था हमारा सबसे इम्पोर्टेंट लेक्चर आपके लिए about the most expensive medications. ज़रूर से वीडियो को शेयर करिए जितने भी अलग-अलग व्हाट्सएप ग्रुप के आपके फ्रेंड सर्कल में ये वीडियो को ज़रूर से शेयर करिए और जाने मोस्ट एक्सपेंसिव मेडिकेशंस और उनके प्रॉपर यूज़ के बारे में। तो ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.